studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, studyiq देख रहे हैं आप और मैं हूं वरुण जौहरी। उम्मीद है आप लोग स्वस्थ होंगे, सुखी होंगे, ठीक होंगे, जहां कहीं भी होंगे। आज कहानी आपके सबसे ज़्यादा डिमांडेड टॉपिक की, जिसकी आपने बहुत ज़्यादा डिमांड की हमारे कमेंट सेक्शन में, और ये टॉपिक है भारत के शेरशाह, कारगिल के हीरो Captain Vikram Batra का। ये वो टॉपिक है जिसके लिए हम भी बहुत ज़्यादा उत्सुक थे, बहुत ज़्यादा सीखने को मिला इस रिसर्च के दौरान, इतनी चीज़ें सामने आई, पता चली Captain Vikram Batra के बारे में। हिमाचल प्रदेश के पालमपुर के पास घुग्गर एक जगह है, वहां पे प्रिंसिपल गिरधारी लाल बत्रा और कमल कांता बत्रा, जो कि पेशे से एक टीचर थी, उनके घर पे 9 सितंबर 1974 को ट्विंस का जन्म होता है। दो लड़के हुए, बड़े का नाम रखा गया विक्रम और छोटे का विशाल। विक्रम जो थे वो विशाल से 14 मिनट बड़े थे, महज 14 मिनट। बचपन में माँ ने, क्योंकि माँ श्री राम की, रामचंद्र जी की बहुत बड़ी फॉलोअर थी, भक्त थी उनकी, तो उन्होंने अपने बच्चों का, दोनों का, ये जो ट्विंस उनके जुड़वा बच्चे हुए थे, उनका नाम बचपन में लव और कुश रख दिया। लव विक्रम का नाम था, कुश विशाल का नाम था। इनकी दो बहनें भी थी यहाँ पे, सीमा और नूतन, और ये लोग अपना पालमपुर में रह रहे थे। इनकी जो शुरुआती पढ़ाई हुई, इसके बाद जो प्राइमरी एजुकेशन होती है विक्रम की और विशाल की, ये होती है डीएवी पब्लिक स्कूल पालमपुर से। और इसके बाद सेकेंडरी एजुकेशन के लिए इनका एडमिशन किया जाता है केंद्रीय विद्यालय पालमपुर के अंदर। अब ये जो केंद्रीय विद्यालय था, ये बताया जाता है कि ये जो केंद्रीय विद्यालय पालमपुर है, ये आर्मी कैंट के अंदर ये जो पूरा कैंपस है वो आता है। तो वहां पे बचपन से ही इन लोगों ने, जो दोनों भाइयों ने आर्मी की जो गतिविधियां थी वो सब देखी, लोगों को देखा, तो इनके अंदर बहुत ज़्यादा एक आर्मी में जाने का मन इन्होंने बना लिया था अपना। करीब 14 साल के जब थे vikram Batra, Captain Vikram Batra 14 साल के थे करीबन 1988 में, तो उस समय पे अपने पड़ोसियों के घर में, एक उनके पड़ोसी हुआ करते तो उनके घर में टीवी सीरियल एक आता है दूरदर्शन पे उस समय, परमवीर चक्र, एक बहुत ही अच्छा सीरियल दूरदर्शन ने शुरू किया था 1988 में। तो ये जो सीरियल था परमवीर चक्र, ये देखने जाते थे क्योंकि खुद के घर में इनके यहाँ टीवी नहीं थी उस समय, तो पड़ोसी के घर में जाके वहां पे टीवी देखते दूरदर्शन पे। और यहाँ से जो जज्बा था आर्मी में जाने का वो और ज्यादा बढ़ने लगा। स्कूल के दौरान बताते हैं कि अपने स्कूल को दिल्ली में जो नेशनल आपका कंपटीशन होता है, एक पार्लियामेंट्री कंपटीशन, उसके अंदर रिप्रेजेंट किया नेशनल लेवल पर। उसके बाद कराटे बहुत अच्छा करते थे, कराटे में बताते हैं ग्रीन बेल्ट थे, इसके लिए मनाली भी गए हुए थे कंपटीशन खेलने के लिए। और साथ में स्पोर्ट्स में तो बहुत ही ज़्यादा शानदार उनका प्रदर्शन रहता था स्कूल के पूरे उनके स्कूल टेन्योर के दौरान। अब यहाँ पे ट्वेल्थ उनका कंप्लीट होता है करीबन 1992 में, और इसके बाद बैचलर्स के लिए चंडीगढ़ के डीएवी कॉलेज से बैचलर के लिए अपना एडमिशन लेते हैं बीएससी मेडिकल साइंस में। बीएससी के लिए यहाँ पे उन्होंने एडमिशन लिया। कॉलेज में बताया जाता है कि एडमिशन लेने के बाद में एनसीसी में, एनसीसी की जो एयर विंग है उसके अंदर पार्टिसिपेट करते हैं, उसका पार्ट बनते हैं। और यहाँ पे Captain Vikram Batra best cadet थे एयर विंग के एनसीसी की, अपने कॉलेज के। अब कॉलेज में 1994 की बात है, ये बताया जाता है कि 1994 में जो रिपब्लिक डे परेड हुई, रिपब्लिक डे परेड से आने के बाद उनके अंदर इतना ज़्यादा जज्बा, इतना ज़्यादा आर्मी में जाने का मन उनका हो गया था कि जब अपने घर पे आए, अपने पेरेंट्स से कहते हैं, अपनी माँ से कहते हैं कि मैं आर्मी ज्वाइन करूंगा, मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर मैं आर्मी में चला जाऊं तो। क्योंकि ये बताया जाता है उनके नाना भी और उनके काफ़ी और भी जो रिलेटिव्स थे वो भी आर्मी में थे, उनके नाना जी भी आर्मी के अंदर थे। स्पोर्ट्स में बताया जाता है काफ़ी ज़्यादा अच्छे थे इस दौरान, जब तक वो कॉलेज में रहे वहाँ उस समय भी उनका स्पोर्ट्स जो था वो भी चलता रहा लगातार। वो बताते हैं स्पोर्ट्स में बहुत ज़्यादा अच्छे थे। कांगड़ा का नंबर वन टेनिस प्लेयर कहा जाता है उन्हें, टेनिस बहुत अच्छा खेलते थे और कांगड़ा का नंबर वन टेनिस प्लेयर उनको कहा जाता है। अगले साल अब बैचलर्स कंप्लीट होता है 1995 में और इसके बाद एनरोल करते हैं पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर अपने मास्टर्स के लिए, एमए के लिए। उन्होंने चंडीगढ़ में पंजाब यूनिवर्सिटी में इंग्लिश कोर्स में इंग्लिश एमए करने के लिए एनरोल किया। उनकी माँ बताती हैं कि इस बीच में जो उनकी माँ है वो बताती हैं कि इस बीच में एक दिन ऐसा था कि क्योंकि वो टीचर थी तो वो अपने स्कूल में गई और स्कूल जाने के बाद में उनकी जो साथ वाली टीचर थी उन्होंने कहा कि आपके लड़के को हॉस्पिटल में देखा है। माँ यहाँ पे परेशान हो गई vikram batra की, उन्होंने कहा हॉस्पिटल में कैसे देखा है, क्या हो गया। वो अचानक से यहाँ से सब छोड़ छाड़ के अपने स्कूल से सीधा हॉस्पिटल पहुंचती हैं। वहां पे जब देखती हैं vikram batra को, उनसे पूछती हैं कि आप यहाँ पे कैसे, क्या हो गया, तो तब वो बताते हैं कि एक सेवेंथ क्लास की बच्ची थी, तब ये पता चला कि वो यहाँ पे क्यों थे हॉस्पिटल में। एक सेवेंथ क्लास की बच्ची थी, बस से जा रही थी और बस से वो गिरने वाली थी। vikram batra ने जब ये देखा कि वो आधी बस से लटक चुकी है, गिरने ही वाली है, इन्होंने जल्दी से अपना एक्टिव एक दिखाते हुए अपना मूवमेंट उस बच्ची को वहां पे बचाया। उसके बाद में फर्स्ट एड के लिए उसको हॉस्पिटल लेके आए हुए थे। तो एक इस तरह का एटीट्यूड था, एक बहुत ही ज्यादा एक्टिव और बहुत ही ज्यादा रेडी टू हेल्प एक एटीट्यूड जो होता है कि दूसरे की मदद करने के लिए हमेशा तैयार, ये vikram batra का एटीट्यूड था। दोस्तों, अपने एपिसोड में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें, आप लोग जो ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आप upsc सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं और आपका ड्रीम है, आपका सपना है ias बनना, इस एग्जाम को क्रैक करना, तो यहाँ भारत का best affordable education platform studyiq आपके लिए लेकर आया एक programme P two I prelims to interview program का नाम है। यहाँ पे आपको बहुत सारी चीजें, बहुत सारी सहूलियतें मिल जाती हैं। साथ ही यहाँ आपको दो बैचेस मिल जाते हैं, एक मॉर्निंग बैच है, एक इवनिंग बैच है। अपने हिसाब से, अपनी सहूलियत के हिसाब से आप इनमें से कोई भी एक बैच चूज कर सकते हैं। और फिर नीचे जो आपको एक कोड दिख रहा है वीजे लाइव, आप जब इस कोर्स को चूज करेंगे, सिलेक्ट करेंगे, इसके बाद जब आप यहाँ पे एक कोड लगाएंगे तो जो पैंसठ हजार का कोर्स है वो आपको तीस हजार रुपये मिल जाता है। Twenty nine thousand nine hundred ninety nine में वो आपको मिल जाता है। आप यहाँ पे एक बहुत बड़ा अपना डिस्काउंट तो लेंगे ही, साथ ही अपनी जो तैयारी है उसको बहुत मजबूत बनाएंगे। तो जल्दी से जल्दी इस कोड को लगाइए, अपनी तैयारी को मजबूत बनाइए। धन्यवाद।
तो आगे बढ़ते हैं अपने एपिसोड की तरफ। इस दौरान ये क्योंकि साल आ चुका था 1996, 1996 में बताया जाता है कि vikram batra के पास में मर्चेंट नेवी की तरफ से एक बहुत अच्छा बड़ा ऑफर था। मर्चेंट नेवी की एक शिपिंग कंपनी थी जिसका हेडक्वार्टर हांगकांग में था। उसके लिए vikram batra यहाँ पर सिलेक्ट हो चुके थे। मुंबई में उनका इंटरव्यू था, रिटन एग्जाम था, दोनों क्लियर कर चुके थे, पास हो गए थे, उसमें सिलेक्ट हो चुके थे। और इसके बाद बताया जाता है कि सब कुछ बुक हो चुका था, उनका जो वर्दी थी, जो यूनिफॉर्म थी, वो भी स्टिच हो चुकी थी, सब कुछ फाइनल था, लाखों का पैकेज था, बहुत बड़ी शानदार जॉब थी। लेकिन दो दिन पहले ही बताया जाता है कि कुछ ही दिन पहले अच्छी खासी जो मर्चेंट नेवी की जो जॉब थी इनकी, vikram batra ने उससे इनकार कर दिया, उससे उसमें जाने से मना कर दिया। जब पेरेंट्स ने पूछा कि क्या हो गया, अब आपको क्यों नहीं जाना, इतनी शानदार अच्छी आपकी जॉब लग गई है, तो बताते हैं कि मुझे सिर्फ आर्मी में जाना है, मुझे देश के लिए कुछ करना है, मुझे आर्मी में जाना है, और उसके लिए अगर ये लाखों की जॉब छोड़नी पड़े तो भी चलेगा। और यहाँ से वो अपना आर्मी में जो उनका जाने का जुनून था उसको फाइनल कर लेते हैं कि आप जाना है तो सिर्फ आर्मी के अंदर ही जाना है, बाकी और कुछ नहीं करना है। अच्छी खासी यहाँ पे लाखों की आप ये देखिए उन्होंने जॉब छोड़ दी थी अपनी। इस दौरान क्योंकि चंडीगढ़ में सीडीएस की प्रिपरेशन इनकी चल रही थी vikram batra की, तो चंडीगढ़ में अब सीडीएस की प्रिपरेशन जो चल रही थी, पढ़ने में अच्छे थे, ब्रिलियंट स्टूडेंट थे, शार्प थे, बहुत ज़्यादा एक्टिव थे। एग्जाम क्वालिफाई करते हैं और आईएमए देहरादून में ज्वाइनिंग लेते हैं। अब ये पहुंचते हैं आईएमए देहरादून, बताते हैं जो मानेकशॉ बटालियन है आईएमए देहरादून में, जसोर कंपनी, उसमें ये थे vikram batra वहाँ पे आईएमए के अंदर। उसके बाद में करीबन जब आईएमए कंप्लीट उनका होता है वहाँ से पूरा इनका टेन्योर, तो 6 दिसंबर 1997 का दिन था जब vikram batra Indian army officer की तौर पर शपथ लेते हैं। अब यहाँ से इनको कमीशन किया जाता है 13 जम्मू कश्मीर राइफल्स में, 13 जैक रिफ में। 13 जैक रिफ में कमीशन होते हैं। माता पिता बेहद ज़्यादा खुश, बेटे ने जो सपना देखा था उसको अचीव कर लिया, पा लिया है। और इसके बाद इस दौरान बताया जाता है कि Captain Vikram Batra की एक दोस्त हुआ करती थी, उनकी क्लासमेट थी, नाम था डिम्पल। बताते हैं कि घर पे Captain Vikram Batra ने ये पूरा क्लियर कर दिया था, जाने से पहले ही बता दिया था ये अपना पोस्टिंग पर जाने से पहले ही कि अगर आप लोग शादी वगैरह के लिए लड़कियां देखें तो मत देखिएगा, क्योंकि मेरी एक क्लासमेट है और मैं उसके साथ में ही शादी करूंगा, आप लोगों को जब मिलना है मैं मिलवा भी दूंगा। तो ये पूरा उनका एक तरह से एक अच्छी ज़िंदगी थी कि अब सिलेक्ट भी हो गए हैं, उसके बाद में घर पे भी बता दिया है जिनसे वो शादी करना चाहते हैं उनके बारे में। अब यहाँ पे कमीशन होने के बाद में पहले Captain Vikram Batra को ट्रेनिंग के लिए भेजा जाता है जबलपुर, मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश के जबलपुर रेजिमेंटल ट्रेनिंग के लिए जाते हैं। इसके बाद में 1998 मार्च में, क्योंकि अभी 1998 आ चुका था इस समय तक जब ये कमीशन हुए, मार्च 1998 में मध्य प्रदेश के मऊ में इन्फेंट्री स्कूल में भेजा जाता है, जो यंग ऑफिसर्स की ट्रेनिंग होती है, कोर्स होता है उसके लिए। इसके बाद में उनको पोस्टिंग की जाती है उनकी सोपोर में।
बारामूला डिस्ट्रिक्ट में, जम्मू कश्मीर के अंदर। अब यहाँ सोपोर के अंदर जब ये अपने पहले असाइनमेंट पे जाते हैं कैप, Captain Vikram Batra, तो बताया जाता है सोपोर में 1998 में vikram batra ने इस दौरान बहुत सारे ऐसे मिलिटेंट्स का सामना किया, इनको खदेड़ा है वहां से, और जो अपनी प्लाटून जो उनकी थी, अपनी प्लाटून को लीड करते थे, कई सारे मिलिटेंट्स को इस समय उन्होंने मार गिराया। एक ऐसा ही ऑपरेशन बताया जाता है कि जब घने जंगलों के बीच में सोपोर में Captain Vikram Batra अपनी प्लाटून को लीड कर रहे थे, उसका नेतृत्व कर रहे थे, और इस दौरान अचानक से एक गोली आती है और उनके कंधे को छू के उनके पीछे जो उनके साथी थे, जो जवान थे, उनको जाके लग जाती है, जिससे उनकी मौत हो गई, जो साथ में उनके जवान थे। जिसके बाद जब vikram batra ने देखा कि ये गोली अचानक से चली है, उस पूरे घने जंगल में रात भर ऑपरेशन चलता है और अगले दिन सुबह तक एक भी मिलिटेंट ऐसा नहीं था जो जिंदा बचाओ, सारे मिलिटेंट्स को मार दिया था। लेकिन ये जो गोली उनको छू के गई थी, वो हमेशा ये कहते रहे, हमेशा उनका ये कहना था कि ये गोली जो थी वो उनके साथी के लिए नहीं, वो उनके लिए आई थी, जो उनके साथी ने अपने ऊपर ले ली है। वो गोली इनके कंधे को छू के पीछे खड़े हुए शख्स को लगी थी। इसी के साथ जनवरी 1999 आता है। अब ये साल 1999 आ चुका, देश का एक अलग ही माहौल था। जनवरी 1999 में vikram batra को दो महीने के लिए जो कमांडो कोर्स की जो ट्रेनिंग होती है बेलगाम में, कर्नाटका में, वहां पे भेजा जाता है। और इस बीच ये जो इनकी दोस्त थी, जिनसे इनका शादी करने का इरादा था, बताते हैं कि करीबन हर वेडनेसडे को, हर बुधवार को सात बजे एग्जैक्ट हर हफ्ते ये फिक्स था, ये नियम था कि vikram batra अपनी इन जो इनकी फ्रेंड है उनसे बात करते थे। यहाँ पे लगातार में अब इनकी ट्रेनिंग भी चल रही थी और घर पे भी कांटेक्ट था, जो इनकी फ्रेंड थी उनसे भी कांटेक्ट था। लेकिन ये जो साल अब आ चुका था 1999, यहाँ पे देश का माहौल कुछ बहुत ज़्यादा गर्म होने वाला था। देश का जो माहौल था उस समय 1999 की शुरुआत में ही, वो कुछ इस तरह का था जनवरी फरवरी में कि प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने एक ऐतिहासिक बस यात्रा का ऐलान किया था, लाहौर बस यात्रा। 20 फरवरी 1999 को ये जो भारत था, भारत ने एक दोस्ती का एक तरह से हाथ पाकिस्तान की तरफ बढ़ाया था इस बस, बस यात्रा के थ्रू। यहाँ पे अटल जी जो थे, अटल बिहारी वाजपेयी, उनका खुद जाने का नहीं था लाहौर, उनका प्लान पहले नहीं था कि वो खुद लाहौर जाने वाले हैं इस बस यात्रा के चलते। लेकिन फरवरी के महीने में ही जब ये बस यात्रा होने वाली थी, उस महीने में ही अटल बिहारी वाजपेयी को अमृतसर जाना था। और अमृतसर जब वो पहुंचते हैं, जब उनका जाने का ये प्लान था, इसकी जानकारी मिलती है पाकिस्तान के जो पीएम थे उस समय नवाज शरीफ, उनको। नवाज शरीफ का यहाँ पे अटल जी के पास फोन जाता है और नवाज शरीफ कहते हैं कि मैंने सुना है आप अमृतसर आ रहे हैं। अटल जी ने कहा हाँ बिल्कुल आ रहे हैं। तो कहते हैं कि दर तक आएंगे लेकिन घर नहीं आएंगे।
जब जैसा ऐसा जब नवाज शरीफ ने कहा कि दर तक आएंगे घर नहीं आएंगे, अमृतसर तक तो आप आ ही रहे हैं, यहाँ तक आ जाइए लाहौर। इसके बाद ही बताते हैं कि कैबिनेट मीटिंग बुलाई गई और इसके बाद में ये फैसला किया गया कि अटल बिहारी वाजपेयी भी, भारत के प्रधानमंत्री भी इस बस यात्रा में जाएंगे। और 20 फरवरी 1999 को भारत से बस चलती है, लाहौर जाती है। अगले ही दिन अटल जी नवाज शरीफ से मिले 21 फरवरी 1999 और लाहौर वार्ता जो दो पक्षी समझौता था, एक तरह से दो प, दो पक्षी मसौदा था, उस पर हस्ताक्षर होते हैं। और मुद्दा ये था कि ये जो दो देश हैं भारत और पाकिस्तान, ये जंग नहीं करेंगे, ये मुद्दा था, इसके ऊपर हस्ताक्षर हुए थे, जिसमें पाकिस्तान के साथ में भारत ने दोस्ती का हाथ बढ़ाया था। लेकिन बदले में करीबन तीन महीने बाद ही पाकिस्तान ने इस तरह का धोखा दिया है कि करगिल में पाकिस्तान की आर्मी ने घुसपैठ करना शुरू कर दी और जो दोस्ती का हाथ भारत ने बढ़ाया था पाकिस्तान की तरफ, उसके बदले में भारत को क्या मिला? कारगिल का युद्ध। इन सब के चलते करीबन ये फरवरी की बात है 1999, अगले ही महीने जो अपनी ट्रेनिंग पे, अपने कमांडो कोर्स की ट्रेनिंग पे गए हुए थे मेजर Captain Vikram Batra, ये मार्च के महीने में होली पर, करीबन 25 साल की इस समय इनकी उम्र थी Captain Vikram Batra की, मार्च के महीने में होली पर अपने घर पालमपुर आते हैं। इस ट्रेनिंग के बाद दो महीने की ट्रेनिंग थी। अब यहाँ पे घर आते हैं और बताया जाता है कि इस समय क्योंकि पाकिस्तान पाकिस्तान की जो घुस, घुसपैठ की खबर खबरें आ रही थी, उनसे माहौल बहुत ज़्यादा गर्म था, पूरे देश में इसी सब की चर्चा होने लगी थी। तो बताया जाता है कि Captain Vikram Batra पालमपुर में उनका एक बहुत ही फेवरेट उनकी लोकेशन हुआ करती थी, एक कैफे था, न्यूगल कैफे। बताते हैं न्यूगल नदी के किनारे एक कैफे है, बहुत ही सुंदर जगह है। ये अक्सर वहाँ पे जाया करते थे पहले भी, अपने कॉलेज के दिनों में भी, स्कूल के दिनों में भी। और इसके बाद में इस समय भी जब ये घर पहुंचे थे अपने पालमपुर, तो अपने दोस्तों के साथ में इसी कैफे में बैठे हुए थे। दोस्तों ने जब देखा कि अब तो ये आर्मी में भी हैं, तो इनसे कहा कि माहौल थोड़ा सा गर्म हो रहा है कारगिल का, और अगर तुम्हारा जाना होता है वहाँ पे तो थोड़ा संभल कर रहना, अपनी अपना ध्यान रखना। Captain Vikram Batra ने जो बोला था वो एक तरह से रोंगटे खड़े कर देता है। उन्होंने कहा था कि या तो वहां पे तिरंगा लगा कर आऊंगा या फिर तिरंगे में लिपट कर वापस आऊंगा। और इसी के बाद कुछ दिन बाद ही जब उनको वापस जाना था तो यहाँ माता पिता, क्योंकि जो इनका घर था बस स्टैंड से बहुत ही पास में था, तो माता पिता बस स्टैंड तक छोड़ने जाते हैं और इसके बाद Captain Vikram Batra अपनी यूनिट के पास में वापस आ जाते हैं। अब ये मई 1999 का समय था जब घुसपैठ तेजी से पाकिस्तान ने शुरू कर दी थी और ये जो कारगिल युद्ध था उसका भी शुरुआत उसकी होने लगी थी।
यहाँ पे पाकिस्तान ने घुसपैठ शुरू की, भारत ने भी यहाँ पे मुंह तोड़ जवाब उसको दिया लगातार, सरहद पे भी, और हमारे जो प्रधानमंत्री उस समय अटल बिहारी वाजपेयी थे उन्होंने भी। अटल बिहारी वाजपेयी ने कहा था कि हम शांति चाहते हैं, ये तो पूरी दुनिया ने देखा, लेकिन अब दुनिया ये देखेगी कि हम शांति के लिए, शांति की रक्षा के लिए अपनी शक्ति का प्रदर्शन भी कर सकते हैं। और अटल बिहारी वाजपेयी के इस ऐलान के बाद में, इस उद्घोषण के, इस भाषण के बाद में ऑपरेशन विजय का ऐलान किया गया। देश का माहौल उस समय यह था कि करगिल से हर रोज ऐसी खबरें आती हैं जिससे पूरा देश गमगीन हो जाता था। बताते हैं कि पेट्रोलिंग पर जो पार्टियां जाती थी इंडियन आर्मी की, करीबन ऐसी दो तीन ऐसी पार्टियां थीं जो पेट्रोलिंग पेट्रोलिंग पर गई, उन पर हमला हुआ या गायब हो गई वहां से। ऐसी एक पार्टी थी जिसमें पालमपुर के ही, जहां से Captain Vikram Batra आते थे, उनसे दो तीन साल सीनियर थे, एक बहुत ही वीर सपूत पालमपुर के सौरभ कालिया, उनकी भी पेट्रोलिंग पार्टी गई थी, उसका भी कोई अता पता नहीं लगा। हर रोज ऐसा था कि शहादत की खबरें आ रही थी करगिल से, और देश पूरा माहौल जो था वो गर्म भी हो रहा था और उदास भी हो रहा था, क्योंकि किसी ना किसी के घर के लोग, जो हमारे खुद के घर के लोग होते हैं, वो शहीद हो रहे थे, वीरगति को प्राप्त हो रहे थे। कारगिल युद्ध जब शुरू हुआ, इस समय तक मेजर Captain Vikram Batra को करीबन 18 महीने हो चुके थे इस पूरे ये जो आर्मी में उनका जो टेन्योर था, करीबन इस समय उनको 18 महीने फौज में हो चुके थे। उनकी यूनिट को ये आदेश था कि उन्हें अपनी यूनिट के साथ में सोपोर से, जहाँ पे वो पहले से कमीशन हुए थे थर्टीन जैकरेफ में, उन्हें वहां से यूपी के शाहजहांपुर जाना था अपनी दूसरी लोकेशन पर। लेकिन कारगिल का जो टेंशन था उसको देखते हुए इन्हें आदेश मिलता है एंड मौके पर, जब ये लोग शाहजहांपुर के लिए रवाना हो रहे थे, उसके एक दिन पहले ही इनको ये आदेश मिलता है कि अब आपको कारगिल जाना होगा, इस पूरी यूनिट को थर्टीन जैकरेफ की, जो मेजर vikram batra जिस यूनिट में थे। यहाँ पे अब जब ये बात आई, ये आदेश मिलता है कारगिल जाने का, तो इन्होंने घर पे फोन करके ही बताया। घर पे फोन किया, कहा कि मैं कारगिल जाना पड़ेगा क्योंकि वहां पे माहौल जो है वो गर्म हो रहा है। अब घर वाले भी थोड़ा टेंशन में आ गए क्योंकि लगता तो है कि बेटा वॉर जोन में जा रहा है जहाँ पे युद्ध चल रहा है भारत पाकिस्तान का, और इसके बाद में थोड़ा टेंशन उनको हुई, लेकिन उसका उन्होंने इनका हौसला बढ़ाया और उसके बाद उनके पिताजी जो बताते हैं उन्होंने कहा कि नहीं बिल्कुल आप जाओ और आगे जाके परफॉर्म करो और make us make us proud, हम लोगों को आप प्राउड फील करो, अपने देश के लिए लड़ो। अब यहाँ पे ये भी एक चीज थी कि जो इन लोगों की बातचीत थी पहले से Captain Vikram Batra की उनके घर वालों से, कि करगिल से आने के बाद में वो डिम्पल के साथ में जो उनकी दोस्त थी उनके साथ शादी भी करने वाले थे। लेकिन यहाँ पे जून नाइनटी नाइन, नाइनटीन नाइनटी नाइन की बात है, जून के महीने में Captain Vikram Batra की जो यूनिट थी उसको करगिल जाना पड़ता है। अब ये कारगिल यहाँ पे पहुंचते हैं और शुरुआत में इनको घुमरी में रखा गया था। घुमरी एक जगह है वहां पे जहां पे इनको हाई एल्टीट्यूड ट्रेनिंग इन लोगों की करवाई गई थी इस पूरी यूनिट की। हाई एल्टीट्यूड ट्रेनिंग इसलिए ज्यादा जरूरी थी क्योंकि ये जो युद्ध चल रहा था करगिल का, करीबन पंद्रह से सत्रह हजार फीट ऊंचाई पर चल रहा था। बहुत ही ऊंची ऊंची खड़ी चढ़ाइयां थी, पहाड़ थे और वहां पे ऑक्सीजन की बहुत ज्यादा कमी थी।
ये सब वहाँ पे जो टीम जाती उसके लिए ज़रूरी था कि ट्रेनिंग हो, क्योंकि चढ़ना पड़ेगा, चढ़ाई है, और जो पाकिस्तान की फौज है वो ऊपर ऊंचाई पे बैठी है, वहाँ से निशाने लगाती है। उन लोगों के लिए उतना मुश्किल नहीं है, लेकिन जो नीचे से भारतीय फौज को अपना रास्ता बना के ऊपर चढ़ना है, ऊंचाइयों पर पहुंचना है, उसके लिए उनको सांस फूल सकती है। तो ट्रेनिंग यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी। ऐसी ही सिचुएशन, सेम इसी तरह की सिचुएशन थी 16,000 फीट ऊंचाई पे एक जो पहाड़ी है टोलोलिंग, वहाँ की टोलोलिंग पे करीबन 10 दिन से, जब ये लोग वहां पहुंच चुके थे, करीबन 10 दिन से बहुत ही लगातार एक लड़ाई चल रही थी भारतीय फौज की और पाकिस्तान फौज की। यहाँ पे जो भारतीय फौज के वन नागाज हैं, वन नागाज ने 11 मई को यहाँ पे जो उनके जवान थे वो तैनात थे 11 मई तक, लेकिन इसके बाद 10 दिन से जो लड़ाई चल रही थी टोलोलिंग पे, इसके बाद 12 दिन के बाद 22 मई को यहाँ पे 18 ग्रेनेडियर्स को और <clears throat> 2 राजपूताना राइफल्स को, 2 आरआर को और 18 ग्रेनेडियर्स को यहाँ पे जिम्मेदारी दी जाती है इस जो टोलोलिंग पे जो लड़ाई चल रही थी इस पॉइंट पर जहाँ पे वन नागाज थे उसकी। और जब ये जिम्मेदारी दी गई तो यहाँ पे करीब 23 दिन 2 आरआर की, 2 राजपूताना राइफल की और 18 ग्रेनेडियर्स की जो 23 दिन की लड़ाई थी पाकिस्तान फौज के साथ में, इसके बाद यहाँ पे 13 जून को तिरंगा झंडा फहरता है और पाकिस्तान की फौज भगती हुई नजर आती है। एक तरह से आप ये देखिए कि वहां से कुछ ऐसे सैनिक थे जो नीचे गिर गए 16,000 फीट की ऊंचाई से, कुछ को मार दिया गया। तो यहाँ पे 13 जून को 23 दिन की लड़ाई के बाद तिरंगा झंडा फहराया, लेकिन इसमें हमारे भारतीय फौज के भी 7 जवान शहीद हुए थे, 7 जवानों को वीरगति प्राप्त हुई थी और एक ऑफिसर को वीरगति प्राप्त हुई थी। लेकिन काफी दिन तक ये जो लड़ाई चली, इसके बाद टोलोलिंग का ये पॉइंट और हम्प, एक और जो पॉइंट था, ऐसे हम्प्स बहुत सारे वहां पे पॉइंट बने होते हैं जो छोटी-छोटी इस तरह की चढ़ाइयाँ पहाड़ियाँ होती हैं, तो वो सब कैप्चर कर लिया था 18 राजपूताना राइफल्स ने और 18 ग्रेनेडियर्स ने, 2 राजपूताना, राजपूताना राइफल और 18 ग्रेनेडियर्स ने। लेकिन यहाँ पे इंडियन आर्मी के अब लिए अब जो नेक्स्ट टेरिटरी थी, जिसको जिस नेक्स्ट पॉइंट को हमें कैप्चर करना था, वो था पॉइंट 5140 ड्रास का। अब यहाँ पे ड्रास के पॉइंट 5140 को कैप्चर करना था और ये वो पॉइंट था जो कि इस पूरे टोलोलिंग कॉम्प्लेक्स का बताते हैं हाईएस्ट एनिमी ऑक्यूपाइड पोस्ट था, मतलब जो सबसे ऊंचाई पे था। इसकी जो ऊंचाई थी वो और ज्यादा थी, करीबन सोलह से सत्रह हजार फीट की ऊंचाई, यहाँ पे सत्रह हजार फीट के आसपास की ऊंचाई बताई जाती है। यहाँ पे हाईएस्ट पॉइंट था जहां पे पाकिस्तान की फौज तैनात थी और अब इसको हमें कैप्चर करना था। इस बीच 13 जैकरेव जो vikram batra की यूनिट थी, उनकी 2 हफ्ते की करीबन ट्रेनिंग, हाई एल्टीट्यूड की ट्रेनिंग हो चुकी थी। और इसी के बाद में वहां पे जो उनके सीओ थे, commanding officer lieutenant colonel Y K Joshi, वाई के जोशी यहाँ पे पहुंचते हैं और Captain Vikram Batra को और कैप्टन संजीव जामवाल को बुलाते हैं और इन लोगों को एक बड़ी सी चट्टान के पीछे से, नीचे से, एक बड़ी सी चट्टान थी उसके पीछे से दिखाते हैं कि वो ऊपर जो दिख रहा है वहां पे तुम लोगों को चढ़ाई करनी है और वहां पे उस पॉइंट को कैप्चर करना है और ये सब अगले दिन की सुबह तक ये मिशन पूरा कंप्लीट होना चाहिए। यहाँ पे इनको ये टास्क दिया गया। इसके बाद इन दोनों से, Captain Vikram Batra से और कैप्टन संजीव जामवाल से उनके कोड पूछे गए। जब वाई के जोशी ने उनसे कोड पूछे तो कैप, कैप्टन संजीव जामवाल ने यह बताया कि उनका कोड होगा ओ याया। ओ याया जो था वो उनके एनडीए की स्क्वाड्रन का स्लोगन था। और जब इसके बाद में यहाँ पे Captain Vikram Batra से पूछा जाता है कि आपका क्या कोड होगा, तो उन्होंने कहा कि मेरा कोड है दिल मांगे मोर। अब क्योंकि ये टेंशन वाली सिचुएशन थी, लेकिन ये सुन के दिल मांगे मोर, ये सुन के जो सीओ थे वाई के जोशी, उनको भी थोड़ा हंसी आ गई और उन्होंने कहा कि ये क्यों, ये किस लिए, इसका क्या मतलब है। तो यहाँ पे उनका बोलना था, उनका कहना था Captain Vikram Batra का कि जब मैं इस पॉइंट को रीच कर लूंगा ना, जब मैं इस पॉइंट को कैप्चर कर लूंगा, तो यहाँ फिर मैं रुकने वाला नहीं हूँ। फिर मेरा दिल जो है, जो मेरा मन है, जो मेरा जज्बा है, उसको और ज़्यादा चाहिए होगा, फिर मुझे और बाकी पॉइंट्स कैप्चर करने होंगे। और ठीक ऐसा ही होने वाला था। सीओ वाई के जोशी ने, कमांडिंग ऑफिसर वाई के जोशी ने दो कंपनीज बनाई अलग अलग, बी एंड डी। बी मतलब ब्रावो कंपनी और D delta company. Bravo company की कमान दी जाती है एस एस जामवाल को, संजीव जामवाल को, और डेल्टा कंपनी की कमांड थी, जो डी कंपनी थी, उसकी कमांड दी जाती है Captain Vikram Batra को। वाई के जोशी ने पूरी यूनिट को बुलाया, इसके बाद इनका हौसला अफजाई की, पूरी यूनिट को बताया कि अब वो दिन आ चुका है जिसका आप लोगों को बेसब्री से इंतजार था। करगिल का युद्ध चल रहा है और अब देश का नाम ऊंचा करने का समय आ चुका है। 19 जून को जवानों ने कूच करना शुरू किया और इसके बाद में डेल्टा कंपनी जिसकी कमान थी वो Captain Vikram Batra के पास थी। इन लोगों को पॉइंट कैप्चर करना था 5140 और ये कैप्चर करना था इन्हें 20 जून तक, 20 जून 1999 को। ये इनका टास्क था। vikram batra की जो टुकड़ी थी, जो उनकी कंपनी थी, उसमें करीब 25 जवान थे। लड़ाई को अब तक करीब 4 हफ्ते हो चुके थे कारगिल के युद्ध को, लेकिन अभी भी जो टोलोलिंग का ये जो 5140 ये जो पॉइंट था, जो हाईएस्ट पीक था, उस पर पाक की फौज का कब्जा था। आलम यहाँ पे ये था, इस पॉइंट पर चढ़ने में कितनी जो चैलेंजेस थे वो इस तरह के थे कि एक तो चढ़ना काफी मुश्किल था, सबसे ऊंची चोटी थी, साथ में पाकिस्तान की फौज ऊपर से निशाने लेकर बैठी हुई है, नीचे से रास्ता भारतीय फौज को बनाना है, किस तरह से उनसे छुपते हुए वहां पे पहुंचेंगे, इसके लिए रात में जाना पड़ेगा, सुबह के समय अगर जाएंगे तो फायरिंग होने लगेगी। और सबसे बड़ा चैलेंज ये भी था कि सामान बहुत ज़्यादा भारी सैनिकों के साथ में होता है, उनकी राइफल होती है, ग्रेनेड्स होते हैं, तमाम सारा। या तो आप खाने की कोई चीज़ ले, ले जा सकते हैं, अगर आप 2 किलो का खाना ले जा रहे हैं, 1 किलो खाना अगर कुछ ले जा रहे हैं तो आपको उतनी बुलेट्स कम ले जानी पड़ेंगी। इस तरह की सिचुएशन होती है वॉर के अंदर। या तो आप अपना खाना ले जाइए या अपनी बुलेट्स ले जाइए।
फैसला आपका है। तो ये जो सिचुएशन है इसमें बहुत सारा सामान रहता है साथ में, और ऐसी खड़ी चढ़ाई करीबन सत्रह हजार फीट की चढ़ाई, तो ये एक बहुत बड़ा टास्क था। और सबसे बड़ा टास्क ये था कि ऑपरेशन ये जो पूरा है वो रात रात में ख़त्म करना है, क्योंकि अगले दिन सुबह होते ही पाकिस्तान की आर्मी ऊपर से फायरिंग करना शुरू कर देगी। अब Captain Vikram Batra ने और कैप्टन संजीव जामवाल ने एक डिसीजन लिया। इन लोगों ने ये डिसीजन लिया कि चढ़ाई तो हम क्योंकि कर ही रहे हैं, और साथ में एक जो कवर है वो इस तरह से दिया जा रहा था कि नीचे जो यूनिट थी, जो नीचे फोर्स थी इंडियन आर्मी की, वो आर्टिलरी से लगातार ऊपर फायरिंग कर रहे थे, जिससे कवर लगातार दिया जाए। और ये फायरिंग की जाती है इसलिए क्योंकि जिससे जो ऊपर फौज है वो इन लोगों पे जो नीचे से चढ़ रहे हैं इनके ऊपर उनका ध्यान ना जाए। तो ये लोग यहाँ पे एक डिसीजन लेते हैं, Captain Vikram Batra और संजीव जामवाल। ये डिसीजन ये था कि जब हम 100 मीटर करीब पहुंच जाएंगे उन बंकर्स के जहां पे पाकिस्तानी फौज है ऊपर सत्रह हजार फीट, उसके 100 मीटर जब हम करीब पहुंच जाएंगे तब जाके नीचे से फायरिंग जो है आर्टिलरी की, इसको बंद कराया जाए। अब यहां पे जब ये लोग पहुंच जाते हैं 100 मीटर करीब ऊपर, तो यहां पे जाके नीचे की फायरिंग बंद की जाती है। और इसके बाद Captain Vikram Batra ने जब बिल्कुल नजदीक में उनको दिख रहा था सामने बंकर है, 100 मीटर की सिर्फ दूरी थी, उन्होंने दो ग्रेनेड फेंके बंकर के अंदर। और इसके बाद इस तरह का जा, इस तरह का जज्बा, इस तरह का एक जाबाज सोल्जर के कूद पड़े वो उस बंकर के अंदर। ग्रेनेड फेंकते ही वहां पे उस बंकर के अंदर कूदते हैं। यही देखते हुए उनके जो 25 जवान थे उनकी यूनिट के, उनकी कंपनी के, डी कंपनी के, डेल्टा कंपनी के, ये लोग भी इनको जज्बा जोश आता है और ये लोग भी उस पूरे उन पाकिस्तान के बंकरों पर टूट पड़ते हैं, सैनिकों को मारने लगते हैं। Captain Vikram Batra उस बंकर के अंदर जाते हैं। अंदर 5 सैनिक उसके पाकिस्तान आर्मी के थे। ए के फोर्टी सेवन से वहां पे रखी हुई ए के फोर्टी सेवन से उन्होंने पॉइंट ब्लैंक रेंज से 3 सैनिकों को मारा था वहां पे पाकिस्तान के, और उसके बाद 2 को तो हाथापाई से मार दिया था। तो ये बताया जाता है इस बीच में इन्होंने 5 सैनिकों को वहां पे उन बंकर्स में मारा पाकिस्तान के 17,000 फीट की ऊंचाई पे। और इसके साथ ही ये भी बताया जाता है कि वहां पे इनको भी बहुत सी चोटें उस समय पे, इंजरीज इनको भी हो गई थी vikram batra को। इसी बीच कैप्टन संजीव जामवाल की टीम ने भी इसी तरह से काम किया, कई सारे बंकर्स को उड़ाया। और बताते हैं कि करीबन इन दोनों ने, दोनों की यूनिट्स ने 7 बंकर्स पाकिस्तान आर्मी के खत्म कर दिए थे और वो जो पॉइंट था 5140 उसको कैप्चर कर लिया था। यहां पे करीब सुबह होने वाली थी, ये रात रात में पूरा ऑपरेशन हुआ है। सुबह के करीब 3:30 बजे 20 जून 1999 को रात के 3:30 बजे सन, जो संजीव जामवाल थे, कैप्टन संजीव जामवाल, उन्होंने अपना जो कोड था वो सीओ को बताया। उन्होंने बताया कि ओ या, या मतलब हम इस पॉइंट को कैप्चर कर चुके हैं, जो पॉइंट उनको कैप्चर करने थे, जो बंकर्स उन्हें कैप्चर करने थे। और करीबन उसके कुछ ही देर बाद 4:45 का, 4:35 का टाइम बताया जाता है रात के, मतलब सुबह सुबह के साढ़े चार बजे, चार बज के पैंतीस मिनट, Captain Vikram Batra ने रेडियो मैसेज भेजा सीओ को, और उस पर उन्होंने बोला था कि Chanakya this is it's Shershah reporting, Chanakya it's, it's Shershah reporting and we have captured the post, ये दिल मांगे मोर। ये Captain Vikram Batra का मैसेज था उस रेडियो मैसेज पे। ये सुनते ही सीओ समझ गए थे, जो वाई के जोशी थे, कि हमारे जो जांबाज सिपाही हैं, जो हमारे जांबाज ऑफिसर्स हैं, उन्होंने अपना काम कर दिखाया। अब ये देखते हुए जज्बा पूरी यूनिट का बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। इसके बाद बेस कैंप पर पहुंचते हैं और बेस कैंप पर पहुंचने के बाद स-, आ, Captain Vikram Batra ने अपने घर पे फ़ोन किया। वहाँ पे फ़ोन करके ये बताया कि हम लोगों ने पॉइंट फाइव वन फोर जीरो को कैप्चर कर लिया है, हमने उसको जीत लिया है। घर वाले भी बहुत ज़्यादा खुश, उनको बहुत ज़्यादा प्राउड फील हो रहा था अपने जो बेटे पर। आर्मी चीफ उस समय जो जनरल हाँ वेद प्रकाश मलिक, वीपी मलिक थे, वेद प्रकाश मलिक ने यहाँ पे Captain Vikram Batra से बातचीत की और उनको वहीं पे रणभूमि के अंदर वॉर जोन में उनका प्रमोशन किया। यहाँ Captain Vikram Batra का प्रमोशन होता है, पहले वो लेफ्टिनेंट कैप्टन, अ, लेफ्टिनेंट vikram batra थे, यहाँ पे उन्हें लेफ्टिनेंट से कैप्टन के लिए प्रमोट किया जाता है वॉर जोन के अंदर। और इसके बाद खुशी की लहर पूरी उनकी यूनिट में दौड़ गई। उनके यूनिट में उन्हें Shershah के नाम से बुलाया जाता था, वो फेमस थे। अब इसके बाद क्योंकि एक पॉइंट तो कैप्चर हो गया, तो यहाँ पे क्या होता है कि अब ये जो पॉइंट फाइव वन फोर जीरो कैप्चर हुआ, इसके बाद 13 जैक रिफ को घुमरी भेजा जाता है ड्रास से। ड्रास में अब तक ये लोग थे, अब ये घुमरी भेजे जाते हैं और यहाँ से इनका जो अगला ऑपरेशन था, जो इनको नेक्स्ट अब कब्जा करना था जहाँ पे, वो था मश्को वैली, मश्को घाटी में। यहाँ पे अब मश्को घाटी को के जो पॉइंट थे उनको कैप्चर करना था। तो अब अगला टारगेट जो मश्को घाटी थी, इसके लिए Captain Vikram Batra को भेजना था, लेकिन इस बीच इनको बहुत ज़्यादा तेज बुखार भी आ गया। बताया जाता है कि Captain Vikram Batra को इस बीच बुखार था और जो आप लोग ये इंटरव्यूज जितने भी देखते हैं ये इसी दौरान के हैं। Captain Vikram Batra का एक जो बहुत ही वायरल फेमस वीडियो है जिसमें वो बताते हैं कि किस तरह से पाकिस्तान की आर्मी वाले उनको जो सोल्जर्स थे वो कह रहे थे कि Shershah आप यहाँ पे आ तो गए हो लेकिन आप लोगों की लाशें यहाँ से वापस जाएंगी। तो इन्होंने कहा था कि देखते हैं किसकी लाशें वापस जाती हैं। तो ये सारी चीज़ें वहाँ पे जो कन्वर्सेशन थी वो इसी टाइम की है जो इन्होंने बताई है। Captain Vikram Batra इसके बाद क्योंकि अब बुखार में थे, लेकिन फिर भी अपना जो उनका टारगेट था वो था मश्को वैली का जो पॉइंट है 4875, उसको कैप्चर करना। ये जो पॉइंट था 4875 एक बहुत ही ज़्यादा खड़ी हुई चढ़ाई थी, बिल्कुल सीधी चढ़ाई थी, सीधा स्लोप था, 80 डिग्री स्लोप बताते हैं उसको। और इसके साथ ही यहाँ पे अंधेरा बहुत ज़्यादा था, विजिबिलिटी बहुत कम थी, क्योंकि वो जो पॉइंट था वहाँ पे कोहरा बहुत ज़्यादा था। रात ही रात में और ऑपरेशन करना था, रात में कोहरा बहुत ज़्यादा होता है, जीरो विजिबिलिटी बताई जाती है, बिल्कुल विजिबल कुछ भी चीज़ें वहाँ पे नहीं थी, अंधेरा था जब।
लेकिन 7 जुलाई 1999 को बुखार के होते हुए भी Captain Vikram Batra यहाँ पे चढ़ाई अपनी शुरू करते हैं। इन लोगों ने यहाँ पे इनकी यूनिट ने चढ़ना शुरू किया। पाकिस्तान आर्मी के जो बंकर्स थे वहां तक पहुंच भी गए और वही सेम स्ट्रैटेजी जो 100 मीटर्स से उन्होंने अटैक किया है, यहाँ पे अटैक करते हैं पाकिस्तान के बंकर्स पे, सैनिकों को भी उनके मार देते हैं पाकिस्तान के। लेकिन यहाँ पे हुआ क्या, लेकिन इस बीच एक सिपाही था Captain Vikram Batra की यूनिट का, जो उन्होंने इस दौरान, इस पूरे एक्शन के दौरान देखा कि उसको गोली लग चुकी है और वो नीचे पड़ा हुआ है। उन्होंने जैसे ही इस सिपाही को देखा तो उनके मन में ये आया कि मैं इसको छोड़ के नहीं जा सकता, इसको यहाँ से उठाना जरूरी है। और वो एक अनकवर पोजीशन पे पड़ा हुआ था जहां पे और ज्यादा गोलियां उसको लग सकती थी, और ये लोग एक चट्टान के पीछे हुए छुपे हुए थे। यहाँ पे Captain Vikram Batra के साथ में उनके एक साथी थे उन्हीं की यूनिट के, सूबेदार रघुनाथ सिंह। तो रघुनाथ सिंह जो इनके साथ में थे, Captain Vikram Batra ने उनसे कहा कि इसको हमें उठाना चाहिए यहाँ से, इसको कवर्ड पोजीशन में लाते हैं, ये अभी अनकवर्ड पोजीशन में पड़ा हुआ है। तो यहाँ पे रघुनाथ जी ने उनसे कहा था Captain Vikram Batra से कि सर ये शायद बच नहीं पाएंगे, ये जो इनको गोलियां लगी हैं ये शायद ही बच पाए। लेकिन यहाँ पे Captain Vikram Batra ने क्या किया कि उनके मन में जो उन्होंने ठान लिया था कि मैं इसको अकेला नहीं छोड़ सकता अपनी, अपने साथी को, ये जाते हैं उसको उठाने के लिए, और इतने में ही ऊपर से जो लगातार फायरिंग हो रही थी <clears throat> पाकिस्तान आर्मी की तरफ से, वहां से एक गोली आती है और सीधी Captain Vikram Batra के चेस्ट में आके लगती है। जैसी ये गोली उनके चेस्ट में लगी वो नीचे गिर गए। उसके बाद में उन्होंने लगातार फिर भी फायरिंग करना जारी रखा, लेकिन इसके बाद में पाकिस्तान आर्मी जो लगातार ऊपर से फायरिंग कर रही थी उसने एक आरपीजी का बस दिया और इसके बाद में Captain Vikram Batra को यहाँ पे गोलियां लगती हैं और वो वीर गति को प्राप्त होते हैं। लेकिन जैसे ही ये हुआ, ये पूरा इंसिडेंट हुआ, उनकी आखिरी जो सांसें थी उसमें जो उनके आखिरी वर्ड्स थे, बताया जाता है वो वर्ड्स थे दुर्गा माता की जय, जो उनकी रेजिमेंट का वॉर क्राई था, बैटल क्राई था। दुर्गा माता की जय उनके आखिरी वर्ड्स थे। और इसी के साथ Captain Vikram Batra यहाँ पे वीर गति को प्राप्त होते हैं। लेकिन ये देखते हुए जो पूरी यूनिट थी Captain Vikram Batra की, उसमें गुस्से की एक ऐसी लहर आई, एक इतना जोश जैसे कहते हैं कि अब तो हम साफ कर देंगे सामने वाले को, खत्म कर देंगे, इस तरह की एक लहर आती है और पाकिस्तान की जो पूरी यूनिट थी उसको साफ कर देते हैं ये लोग, उसको पूरा खत्म कर देते हैं वहां से। और इसके बाद में इस पॉइंट को 4875 इसको भारतीय फौज ने यहाँ पे कैप्चर किया। ये जो पूरा इंसिडेंट हुआ था इसके करीबन 18 दिन बाद ही Captain Vikram Batra को वीरगति के 18 दिन बाद ही दो महीने तक चली हुई ये लड़ाई जो थी Kargil War की, जो युद्ध था, वो खत्म होता है। और 26 जुलाई 1999 का दिन था जब Kargil War यहाँ पे खत्म होती है। वॉर यहाँ पे खत्म हुई, पाकिस्तान ने भारत के सामने घुटने टेके। और इसी के साथ में ये जो हिस्टोरिक कैप्चर था, ये जो पॉइंट था 4875, इसका जो हिस्टोरिकल कैप्चर किया गया था भारतीय फौज के द्वारा, किस तरह से अपने एक जाबाज ऑफिसर को वीरगति प्राप्त होने के बाद में इस पॉइंट का नाम रखा गया बत्रा टॉप, और आज के टाइम पे ये बत्रा टॉप के नाम से जाना जाता है। अगले दिन की सुबह 8 जुलाई 1999 को vikram batra के घर वालों को पालमपुर में दो ऑफिसर्स जाते हैं, उनको ये बताते हैं, ये जो समाचार था वो दिया जाता है। घर वालों के पास ये समाचार पहुंचता है। इसके बाद में जब vikram batra का जो पार्थिव शरीर था वो पालमपुर पहुंचता है तो बताते हैं कि पूरा पालमपुर, एक भी इंसान पालमपुर का एक भी आदमी ऐसा नहीं था जो कि उस अंतिम संस्कार में वहां पे शामिल ना हुआ। जनरल वेद प्रकाश मलिक, वीपी मलिक जो थे आर्मी चीफ थे उस समय पे, ये जब कंडोलेंस के लिए जब ये गए हुए थे पालमपुर Captain Vikram Batra के घर, तो उन्होंने ये कहा था उनके पिता से कि विक्रम अगर वीर गति को प्राप्त नहीं होता तो एक दिन वो मेरी सीट पर बैठा होता। वो इतना ज्यादा प्रॉमिसिंग, इतना शानदार एक सोल्जर था, इतना शानदार ऑफिसर था। vikram batra को भारत का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार परमवीर चक्र दिया जाता है, उसे सम्मानित किया जाता है, जिसको जो उनके पिता को दिया गया था 26 जनवरी साल 2000 में, जो उस समय के प्रेसिडेंट थे के आर नारायणन, उन्होंने दिया था। इन्हें परमवीर चक्र यहाँ पे मिलता है और बताया जाता है कि जो उनकी फ्रेंड थी जिनको, जिनके साथ वो Kargil War के बाद में, कारगिल युद्ध के खत्म होने के बाद में शादी करने वाले थे, बताते हैं कि उनकी फ्रेंड ने आज तक शादी नहीं की है। सम्मान कुछ इस तरह का मिला Captain Vikram Batra को पूरे देश से, दुनिया भर से, कि उनके जो परिवार हैं वो बताते हैं कि वो अगर कहीं विदेश में भी जाते हैं तो लोग उन्हें पहचान जाते हैं। उनकी रिस्पेक्ट उतनी ही ज़्यादा निकलती है क्योंकि एक ऐसी, ऐसे वीर सपूत उन्होंने अपने घर का भारत के लिए दिया है, बलिदान किया है, जिसका जो बलिदान है वो कभी शायद चुका नहीं जा पाएगा। एक ऐसा वीर सपूत। सम्मान में Captain Vikram Batra के कई सारी बिल्डिंग्स हैं अलग-अलग कैंटोनमेंट्स की, जिनमें इलाहाबाद का जो सर्विस सिलेक्शन सेंटर है उसका जो हॉल है उसको नाम दिया गया है हाँ, vikram batra ब्लॉक। साथ में जबलपुर कैंटोनमेंट का जो रेसिडेंशियल एरिया है उसको नाम दिया गया है Captain Vikram Batra एनक्लेव। और साथ में जो इंडियन मेडिकल एसोसिएशन का कंबाइंड कैडेट मैस है उसको उनके नाम पर, उनके सम्मान में vikram batra मैस नाम रखा गया है।
Captain Vikram Batra ने जो कहा था कि या तो मैं तिरंगे में लिपट कर वापस आऊंगा या तो तिरंगा वहां पे लगाकर वापस आऊंगा, उन्होंने अपने इन दोनों वादों को पूरा किया है। उन्होंने वहां पे तिरंगा भी लगाया, कारगिल में भारत को विजय भी दिलाई, Kargil War के हीरो बने और वीरगति को प्राप्त हुए, तिरंगे में लिपट कर वापस आए। तो ये था हमारा आज का एपिसोड Captain Vikram Batra के ऊपर, जो आपने बहुत ज़्यादा, जिसकी आपने डिमांड की थी और आज आपके लिए हम ये एपिसोड लेकर आए हैं। Captain Vikram Batra की ज़िंदगी का जो एक एटीट्यूड था, जो उनका ज़िंदगी के प्रति एटीट्यूड था कि वो हमेशा शुरुआत से ही किसी की मदद करने से पीछे नहीं रहते थे। ये जो एटीट्यूड है ये हम सभी को अपने जीवन में उतारना चाहिए। हम लोगों को भी इसी व्यू के साथ, इसी एटीट्यूड के साथ में अपनी ज़िंदगी में आगे चलना चाहिए, क्योंकि यकीन मानिए अगर आप दूसरों की मदद करेंगे तो आपको कभी मदद की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। आप हमेशा अपनी लाइफ में, अपनी ज़िंदगी में वो मुकाम हासिल करेंगे जहां आप हमेशा दूसरों की मदद करने के लायक हो। ये भी एक बहुत बड़ी बात होती है कि आप मदद करने के लायक हैं या नहीं, क्योंकि मदद उसी से मांगी जाती है जो मदद करने के लायक हो। आप हमेशा एक ऐसे मुकाम पर पहुंचेंगे अगर आप दूसरों की मदद करें, करेंगे, अपने साथियों को आगे बढ़ाएंगे, आप खुद भी उससे आगे बढ़ेंगे। तो ये हमें हमारे भारत के इन वीर सपूतों से, इन हमारे हीरो से सीखना चाहिए। और यकीन मानिए बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग इस तरह के जो टॉपिक्स होते हैं, हमारे जो रियल हीरोज हैं उनसे रिलेटेड, वो जब कमेंट सेक्शन में बताते हैं। तो उम्मीद है आप और भी ऐसे टॉपिक्स बताएंगे और आपके कई सारे टॉपिक्स हैं जिन पर वीडियो आएगा, लगातार में आएगा, क्योंकि काफ़ी रिसर्च करनी पड़ती है, पढ़ना पड़ता है, उसके बाद में आपके लिए इस तरह के टॉपिक्स हम लाते हैं। तो ये जो पूरा हमारा सीरीज़ है, करीबन अब पचास एपिसोड इसके होने वाले हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। कई सारे भारत के सेंसिटिव केसेस के ऊपर, हमारे हीरोज़ के ऊपर, कई ऐसे बड़े मुद्दों के ऊपर जिनके ऊपर बात होना ज़रूरी है, उन पर आपके लिए हम एपिसोड्स लेकर आते हैं, टॉपिक्स लेकर आते हैं, एक बहुत ही detail research, depth in depth research के साथ में। तो ये सीरीज़ देखिए, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। आगे आने वाले अपने और भी टॉपिक्स आप हमें बता दीजिएगा, हम भी आपके लिए और भी टॉपिक्स लेकर आते रहेंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय हिंद की सेना।
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।